नमस्कार दोस्तों, हमारे जितने भी नए दोस्त हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए आज की कहानी सुन लेते हैं। रोशनी, तुम तो जानती ही हो पिताजी के जाने के बाद मेरी माँ कितनी अकेली हो गई है और ऊपर से अब उनकी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं रहती। तो मैं सोच रहा हूँ कि अब माँ जी को इस घर में ले आता हूँ। माँ इस घर में हमारे साथ रहेगी तो गोलू के साथ उनका दिल लगा रहेगा, गोलू को भी दादी का प्यार मिल जाएगा और तुम्हें भी उसे संभालने में कोई परेशानी नहीं होगी। रोशनी, बस मुझे तुमसे यही कहना है कि मेरी मम्मी को भी अपनी मम्मी ही समझना, उन्हें कभी सास मत समझना। पिताजी के जाने के बाद उनकी ज़िंदगी में एक खालीपन सा आ गया है। मुझसे वादा करो कि तुम उन खालीपन को भरने में मेरी मदद करोगी। अपनी माँ के लिए चिंतित सौरभ ने अपनी पत्नी रोशनी से कहा। हालांकि सासू माँ के साथ रहने की रोशनी की बिल्कुल भी इच्छा नहीं थी, लेकिन अपने पति को चिंतित देखकर रोशनी एकदम से तैयार हो गई। एक फीकी सी मुस्कान के साथ उसे स्वीकार कर ली। अगले दिन सौरभ अपनी माँ सीमा जी का सामान पैक करवा कर उन्हें अपने साथ घर ले आया। माँ, बस एक बात याद रखिएगा कि ये घर मेरे और रोशनी से पहले आपका है। इस घर में वही होगा जो आप चाहेंगी। सौरभ की बातें सुनकर जहां सीमा जी को अपने बेटे पर गर्व हो आया, वहीं रोशनी अंदर ही अंदर जल भून रही थी। सीमा जी ने आते ही रसोई घर का सारा काम संभाल लिया। रोशनी भी अब घर के काम से निश्चिंत हो गई थी। रोशनी का मा, मायका शहर में ही था, लेकिन ये सब सोचकर कि उनके पति का खाना कौन बनाएगा, रोशनी अपने मायके रहने नहीं जा पाती थी। लेकिन अब सीमा जी के आने के बाद रोशनी अपने बेटे को लेकर कुछ दिन के लिए मायके रहने चली गई। चलो एक बात तो अच्छी हो गई जो तुम्हारी सास यहाँ रहने आ गई। अब तुम किसी भी समय और कितने भी दिनों के लिए हमारे पास रहने आ सकती हो। मायके पहुंची रोशनी से उसकी माँ ने कहा, हाँ माँ, वो तो ठीक है, लेकिन तुम्हारा दामाद तो पूरा श्रवण कुमार है। अपनी माँ का तो वो हद से ज़्यादा ख्याल रखते हैं। बेटा, तुम्हारी सास बहुत सीधी बनती है। ये सीधापन दिखाकर ही उन्होंने तुम्हारे पति को मुट्ठी में किया हुआ है। लेकिन तुम उनके इन मायाजाल में बिल्कुल मत फंसना, नहीं तो वो तुम्हें भी अपनी उंगलियों पर नचाएगी। इसलिए अपनी सास से ज़रा होशियार ही रहना और ज़्यादा परेशान करे तो उन्हें अपने घर चलता कर देना। अभी रोशनी का अपने मायके में पहला ही दिन था कि उनकी माँ ने उनके साथ ऐसा अनमोल ज्ञान बांटना शुरू कर दिया।
या यूँ कहें कि अपनी बेटी को अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने की सलाह दे दी, शुरू कर दी। कुछ दिन यूं ही बीत गए। आज सौरभ का जन्मदिन था और रोशनी भी मायके से आने वाली थी, तो सौरभ रोशनी को मायके से लाने चला गया। सीमा जी को अपनी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी, तो थोड़ी देर के लिए बिस्तर पर लेट गई। लेटे लेटे याद करने लगी कि किस तरह बरसों पहले वो अपने बेटे के जन्मदिन पर उनकी पसंद का खाना और केक बनाकर उसे सरप्राइज किया करती थी। आज जब इतने वर्षों के बाद वो सौरभ के साथ है तो उन्होंने उसे फिर से सरप्राइज देने का सोचा और बीमार होने के बावजूद भी सौरभ की पसंद का केक और अन्य लजीज व्यंजन बनाने में जुट गई। बड़ी प्रसन्नता के साथ बेटे बहू के आने से पहले सब कुछ तैयार करके रख लिया और कुर्सी पर बैठकर बच्चों के आने का इंतज़ार करने लगी। सोचकर मन ही मन खुश हो रही थी कि इतने दिनों बाद अपने बर्थडे पर सरप्राइज देकर सौरभ के बचपन की यादें ताज़ा हो जाएगी और ढेर साल के गोलू डेढ़ साल के गोलू को भी केक बहुत पसंद आएगा। करीब एक घंटे बाद गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी तो सीमा जी ने दरवाज़ा खोला। सौरभ और रोशनी गाड़ी में से बैग तथा अन्य सामान निकाल रहे थे तो सीमा जी गोलू को उठाकर अंदर ले आई। इतने दिनों बाद गोलू से मिलकर सीमा जी के चेहरे पर अलग ही मुस्कान थी। बेटा बहू जैसे ही अंदर आए तो हैरान हो गए। घर खाने की खुशबू से महक रहा था। सौरभ बाथरूम से हाथ मुंह धोकर आया तो इतने में सीमा जी फटाफट रसोई घर से केक उठाकर ले आई और सारा खाना टेबल पर रख लगा दिया और सौरभ के आते ही बोली, जन्मदिन मुबारक हो बेटा, जुग जुग जियो। इतने वर्षों बाद माँ के हाथ का बना केक देखकर सौरभ बहुत खुश हो गया। सौरभ ने जैसे ही केक काटा तो सीमा जी उसे केक खिलाने लगी, जितने में बहुत तपाक से बोली, अरे ये क्या कर रहे हैं आप, और इतना सब बनाने की क्या ज़रूरत थी, कम से कम फ़ोन करके पूछ तो लिया होता, हम तो बाहर से खाना खाकर आए हैं। बहू की बात सुनकर सीमा जी कुछ हैरान सी हो गई। तो सौरभ बोला, माँ वो बात यह है कि रोशनी के भाई बहन पार्टी की जिद कर रहे थे, इसलिए हम लोगों ने बाहर ही खाना खा लिया। लेकिन माँ, बाहर आपके हाथ के खाने जैसा स्वाद कहाँ, मुझे तो ये खाना देखकर दोबारा भूख लग रही है। सौरभ ने केक का टुकड़ा मुंह में डालते हुए कहा तो सीमा जी ने खुश होकर प्लेट में खाना परोस दिया। जैसे ही सीमा जी गोलू को थोड़ा सा केक खिलाने लगी तो बहू ने गोलू को झट से उठा लिया। नहीं माँ, हमने गोलू को भी खाना खिला दिया था, उनका पेट भरा हुआ है। अब यदि ज़्यादा खाएगा तो कहीं तबीयत खराब ना हो जाए और मुझे भी भूख नहीं है। कहते हुए बहू गोलू को लेकर कमरे में चली गई। लेकिन सौरभ ने भूख ना होते हुए भी अपनी माँ का दिल रखने के लिए एक चपाती खा ली। यह सब देखकर सीमा जी की आत्म तृप्त हो गई। लेकिन कुछ सोचते हुए अपने कमरे में बैठी हुई रोशनी ने कलेजे पर सांप लौट रहे थे। खाना खाकर जैसे ही सौरभ अंदर आया तो रोशनी का फूला हुआ मुंह देखकर कारण पूछा तो रोशनी तो जैसे उस पर बरसने लगी। मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही है कि जब भूख नहीं थी तो खाना खाने की क्या ज़रूरत थी तुम्हें? अरे पर मेरी माँ ने मेरे जन्मदिन के लिए इतने दिल से प्यार से बनाया था मेरा फेवरेट केक, मना कैसे करता भला? उस खाने में मेरी माँ का प्यार था, मैं ऐसे कैसे खाने से मना कर देता? अच्छा, दस दिन पहले की बात है, जब आप मुझे मायके छोड़ने गए थे तो मेरी माँ ने भी आपके लिए खाना बनाकर रखा था, लेकिन आपने तो खाया नहीं, समय नहीं है यह कहकर चले गए कि मैं घर से खाकर आया हूँ, पेट में बिल्कुल भी जगह नहीं है और यहाँ अप, अपनी माँ के हाथ का बनाया खाना खाने के लिए पेट में जगह बन गई। तो इसका मतलब मेरी माँ के लिए कोई कद्र नहीं आपके दिल में, उनके खाने की कोई इज्जत नहीं। रोशनी की बात सुनकर सौरभ भड़क उठा कि बात को कहाँ से कहाँ ले जा रही हो तुम, कुछ समझ नहीं आता। मैं तुम्हारे परिवार के साथ ही पार्टी करने गया था और यहाँ सुबह से मेरी माँ की तबीयत खराब थी, लेकिन फिर भी उन्होंने मेरे जन्मदिन को खास बनाने के लिए इतना सब इंतज़ाम करके रखा। हम बाहर से पार्टी करके आए। इस बार भी उन्होंने कोई ऐतराज़ नहीं जताया। यदि मैंने उन्हें खुश करने के लिए थोड़ा सा खाना खा लिया तो इसमें तुम्हारे परिवार की बेइज्जती कहाँ से हो गई? तुम्हें तो केवल अपनी माँ की ही खुशी की फिक्र है, लेकिन मेरी माँ पर क्या गुजरेगी ये तो तुमने नहीं सोचा। इतनी बात तो तुम्हारी माँ को भी समझ में आनी चाहिए कि वो हमारी खुशी में ही अपनी खुशी देखे। यदि एक दिन उनके हाथ का बनाया खाना नहीं खाते तो कोई आसमान तो नहीं टूट पड़ता ना। दोनों पति पत्नी एक दूसरे के ऊपर जोर जोर से चिल्ला रहे थे और ये बातें सीमा जी को बाहर तक सुनाई दे रही थी। बहस खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी और इधर सीमा जी यह देखकर हैरान थी कि उनकी बहू के दिल में उनके लिए कितना जहर भरा हुआ है।
क्योंकि आज तक उन्होंने अपने बेटे बहू के ज़िंदगी में कभी हस्तक्षेप नहीं किया था। बेटे की शादी करने के बाद जब रोशनी उनके घर आई तो उन्हें ऐसा लगा कि उनके जीवन में बेटी की कमी पूरी हो गई। उन्होंने रोशनी को कभी बहू समझा ही नहीं था, लेकिन इस पर भी वो खुश नहीं थी। ये सोचकर सीमा जी बहुत उदास हो गई। मन ही मन सोचने लगी कि बेटे की बात मानकर यहाँ क्यों चली आई। खैर, जैसे तैसे मामला शांत हुआ। कुछ ही दिन बीते कि बहू रोशनी सीमा जी के पास आई और बोली, माँ जी, विदेश से मेरे बड़े भैया और भाभी आ गए हैं, आ, तो मैंने आज रात उन्हें खाने पर बुलाया है। कुल मिलाकर मेरे घर से दस लोग आ रहे हैं और यहाँ हम लोग भी हैं, तो आज रात के लिए आप पंद्रह लोगों का खाना बना दीजिएगा। मुझे कुछ सामान के लिए मार्केट जाना है। इतने समय बाद भैया भाभी आ रहे हैं तो उनके लिए कुछ गिफ्ट भी लेना ज़रूरी है। बहू, आजकल के ज़माने में तो ऑनलाइन भी खाना ऑर्डर किया जा सकता है, तो परेशान क्यों होना, खाना बाहर से ही मंगवा लो। माँ जी भी आप तो जानती ही हैं कि मेरे पिताजी की तबीयत ख़राब रहती है और बाहर का खाना उनके लिए ठीक नहीं है। और फिर मेरे भैया भाभी क्या सोचेंगे कि अपने घर पर बुलाया और अपने हाथ का बना खाना भी ना खिलाया। तुम्हारी बात तो ठीक है बहू, यदि घर का बना खाना इतना ही ज़रूरी है तो मैं खाना बना देती हूँ। डिनर की तैयारी करने के लिए सीमा जी दोपहर से ही काम में जुट गई। बिना रुके लगातार काम करते रहने से कमजोरी महसूस होने लगी। फिर भी यह सोचकर काम में लगी रही कि अगर बैठ गई तो खाना नहीं बन पाएगा। लेकिन थोड़ी ही देर में उन्हें चक्कर आने लगे तो जाकर सोफे पर बैठ गई। तब तक सौरभ भी आ चुका था। अपनी माँ का ऐसी हालत देखकर तुरंत उसे चेकअप के लिए ले गया। तब जाकर उन्हें पता चला कि बीपी लो हो गया था। माँ की तबीयत बिगड़ी हुई देखकर सौरभ ने रोशनी को प्रोग्राम कैंसिल करने के लिए कह दिया। दो घंटे बाद जब तबीयत कुछ ठीक हुई तो सौरभ अपनी माँ को लेकर घर आया। रोशनी ने अपने परिवार के लोगों के आने का प्रोग्राम तो कैंसिल कर दिया, लेकिन अगले दिन रोशनी ने अपने सासू माँ को खूब खरी खोटी सुनाई। ऐसी कौन सी बीमारी थी सासू माँ जो दो घंटे में ही ठीक हो गई? साफ साफ क्यों नहीं कहती कि मेरे परिवार वालों का इस घर में आना आपको पसंद नहीं है, इसलिए आप बीमारी का नाटक कर रही थी। इस पर सासू माँ ने कहा, बेटी मेरी तबीयत सच में ख़राब थी, मैं भला नाटक क्यों करूँगी। लेकिन रोशनी ने अपनी सासू माँ का यकीन नहीं किया। उसके बाद तो उसने उससे सीधे मुंह बात करना भी छोड़ दिया। बहू के व्यवहार से कभी कभी तो सीमा जी का उस घर में दम घुटने लगा था। कई बार अपने बेटे सौरभ को अपने पुराने घर वापस ले जाने के लिए कह चुकी थी, पर सौरभ उन्हें वापस जाने नहीं देना चाहता था और हमेशा टाल मटोल कर देता था। लेकिन गोलू अपनी दादी के साथ काफ़ी घुल मिल गया था। उसे दादी का साथ बहुत अच्छा लगता था।
तो रात को भी माखन चोर की कहानियाँ सुनते सुनते अपनी दादी के पास ही सो जाता था। सीमा जी गोलू के सहारे ही अपना समय काट लेती थी। एक दिन रोशनी बाजार में खरीदारी के लिए गई तो गोलू को दादी के पास ही छोड़कर गई। दादी भूख लगी है, कहते हुए गोलू सीमा जी से कुछ खाने को मांगने लगा। गोलू को खाना देने के लिए जैसे ही सीमा जी किचन में गई तो फर्श पर पानी गिरा होने के कारण एकाएक उनका पैर फिसल गया और वो नीचे गिर गई। कमर में बहुत तेज दर्द शुरू हो गया। सीमा जी उठने में असमर्थ थी, फिर भी जैसे तैसे करके फोन के सहारे के पास पहुंची और अपने बेटे को फोन लगाकर सारी बात बता दी। सौरभ जल्दी से घर पहुंचा और अपनी मां को बिस्तर पर लिटाया। रोशनी को फोन लगाया, रोशनी, मां रसोई घर में अचानक फिसल गई है और दर्द के कारण कहरा रही है। मुझे उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना है। मैं गोलू को अकेले घर पर नहीं छोड़ सकता, तुम जल्दी से घर आ जाओ। हे भगवान, एक तो जब से आई है तब से बीमारी का बहाना किया हुआ है और अब ये नई मुसीबत, न जाने ये माँ बेटा मुझे चैन से जीने भी देंगे या नहीं। मन ही मन बड़बड़ाते हुए रोशनी घर पर आ गई। डॉक्टर को दिखाया और जांच करवाई गई तो डॉक्टर ने बताया कि उनकी मांसपेशियों में खिंचाव आ गया है, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। डॉक्टर ने कुछ समय के लिए उन्हें बेड रेस्ट करने की सलाह दी। डॉक्टर की बात सुनकर सौरभ को कुछ तसल्ली हुई। उन्हें अपनी पत्नी को मां का ख्याल रखने के लिए सख्त हिदायत दी और एक काम वाली बाई भी लगा दी, ताकि मां का ख्याल रखते हुए रोशनी पर बाकी कामों का बोझ ना पड़े। सौरभ की हिदायत पर रोशनी भी अपनी सासू माँ का पूरा ख्याल रखने लगी। उन्हें कोई काम नहीं करने देती थी। रोशनी की माँ को जब अपनी समधन के बारे में पता चला तो उन्होंने भी हालचाल जानने के लिए सीमा जी को फ़ोन किया। चिंता मत कीजिए समधन जी, जल्दी ही आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। बच्चे आपका अच्छे से ख्याल तो रख रहे हैं ना? अरे बच्चे तो मेरा बहुत ख्याल रखते हैं और रोशनी तो मुझे बिस्तर से उठने भी नहीं देती, सीमा जी मुस्कुराते हुए कहने लगी। कुछ दिन बीते, सीमा जी अब पहले से अच्छा महसूस कर रही थी। एक दिन उन्होंने अपने पुराने घर में जाने की इच्छा जताई। बस बेटा, बहुत सेवा करवा ली तुम लोगों से, अब मैं अपने घर वापस जाना चाहती हूँ। इस पर सौरभ ने कहा, माँ, ये आपका ही घर है, अब आप यहीं रहेंगी, कहीं और नहीं जाएंगी। सोचो अगर आप इस घर में अकेली होती और ये घटना वहाँ हो जाती तो कौन देखने आता आपको। माँ बेटे की ये बातें रोशनी चुपचाप खड़ी हुई सुन रही थी और बिना कुछ बोले रसोई घर में चली गई। सीमा जी को उनके व्यवहार में फिर से बदलाव नजर आने लगा। रविवार के दिन रोशनी को किट्टी पार्टी में जाना था। सौरभ घर पर नहीं था तो रोशनी ने अपने बेटे गोलू को सौरभ के पास ही बिठा दिया। गोलू सौरभ को ज़्यादा परेशान ना करे इसलिए मोबाइल फ़ोन में गेम लगाकर उनके हाथ में थमाकर पार्टी के लिए चली गई। अपने बेटे को फ़ोन लगाकर देते हुए उसे ये ख्याल भी नहीं आया कि उनका मोबाइल अब अनलॉक हो चुका है और कोई भी उसके मोबाइल में मैसेज पढ़ सकता है। काफ़ी देर से गोलू मोबाइल पर गेम खेल रहा था। जब तक गोलू मोबाइल देखता था तब तक खुश रहता था, लेकिन सौरभ ने जैसे ही उनके हाथ से मोबाइल लिया तो वो रोने लगा। सौरभ गोलू के साथ बातें करने लगा। गोलू के साथ हंसने बतियाने सौरभ ने देखा कि रोशनी के मोबाइल पर लगातार मैसेज आ रहे थे। रोशनी कभी भी अपना मोबाइल अनलॉक नहीं छोड़ती थी और ना ही कभी सौरभ की दिलचस्पी होती थी ये जानने की कि रोशनी अपने मायके वालों से क्या बातें करती है। मोबाइल बार बार बज रहा था तो सौरभ की नज़र एक मैसेज पर पड़ गई। रोशनी, तेरी सासू माँ ने वापस घर जाने के बारे में कुछ सोचा या नहीं? मुझे तो चिंता हो रही है मेरी बच्ची की, कहीं अपनी सास की सेवा करते करते तू ही बीमार न हो जाए। पहले तो हम जब मर्जी तेरे घर आ जाते थे, लेकिन जब से तेरी सासू माँ घर आई है मैं तो तुमसे फ़ोन पर भी ढंग से बात नहीं कर पाती। जैसे ही वो थोड़ी ठीक होने लगे उन्हें वापस अपने घर भेज देना। इस सास नाम की मुसीबत को अब और ज़्यादा झेलने की ज़रूरत नहीं है। और अब अगर वो श्रवण कुमार उन्हें जाने से रोके तो मायके जाने की धमकी दे देना। सौरभ ने जैसे ही रोशनी की मम्मी का मैसेज पढ़ा उसे जैसे अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हुआ। सामने इतनी चिकनी चुपड़ी बातें करने वाली उनकी सास के दिल में उनकी माँ के लिए इतनी कड़वाहट भरी हुई थी, यह सोचकर उसे बड़ा ताज्जुब हुआ और उससे भी ज़्यादा बड़ी हैरानी उसे अपनी पत्नी द्वारा लिखे हुए मैसेज पढ़कर हुई। माँ, क्या बताऊँ, जब से मेरी सास बीमार पड़ी है मेरे सिर पर तो मुसीबत ही पड़ गई है। तुम्हारे कहने पर मैंने उनसे सीधे मुंह बात करना भी छोड़ दिया था और कुछ दिनों पहले तक तो कह भी रही थी कि मुझ पर वापस जाना है।
लेकिन जब से उन्होंने बिस्तर पकड़ा है यह उम्मीद भी कम बची है। न जाने मुझे अब आज़ादी मिलेगी इस सास रूपी बोझ से। सौरभ की हैरानी अब गुस्से में तब्दील हो चुकी थी। वो रोशनी के आने का इंतज़ार करने लगा। जैसे जैसे इनका इंतज़ार बढ़ता जा रहा था, उनका गुस्सा सातवें आसमान पर चढ़ता जा रहा था। इस बीच सौरभ ने सारा मामला अपनी माँ के सामने भी स्पष्ट कर दिया। सौरभ की बातें सुनकर उनकी माँ ने कहा, बेटा, बहू को कुछ मत कहना, यह सब मेरे कारण ही हो रहा है। तुम मुझे मेरे घर छोड़ दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। जैसे ही रोशनी घर आई, सौरभ ने उसे उनका मोबाइल दिखा। सौरभ के हाथ से मोबाइल लेते हुए रोशनी को याद आया कि मोबाइल पर तो उनकी माँ के मैसेज आते हैं, कहीं सौरभ ने उन्हें पढ़ तो नहीं लिया। उसे थोड़ा डर लगा, लेकिन सौरभ के चेहरे पर गुस्सा नहीं था। इसका मतलब सब ठीक है। रोशनी को इस बात की तसल्ली हुई। उसी समय सौरभ ने कहा, चलो रोशनी, आज तुम्हारे मायके चलते हैं। अपनी माँ के घर जाने की बात सुनते ही रोशनी जल्दी से तैयार होकर गोलू को उठा कर आ गई। रविवार का दिन था, इसलिए सभी लोग घर पर ही थे। बेटी दामाद को आया देखकर रोशनी के पिता ने कहा, अरे सौरभ जी आए हैं, कुछ चाय नाश्ता तो लेकर आओ। सौरभ ने बड़ी विनम्रता से कहा, नहीं ससुर जी, मैं तो बस आपकी अमानत आपको लौटाने आया हूँ। सौरभ की बात सुनकर सब लोग हैरान हो गए, कौन सी अमानत? ससुर जी, आप अपनी बेटी को अपने पास रखिए, मेरे घर में अब उनकी कोई जगह नहीं है। यह सुनकर रोशनी बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे साथ ऐसा करने की? साफ साफ बताओ बेटा, बात क्या है? ससुर जी ने हैरानी से पूछा तो सौरभ बोला, ससुर जी, ये बात आप सासू माँ और अपनी बेटी से पूछे तो बेहतर होगा। रोशनी की माँ हैरानी से सौरभ की तरह दे, तरफ देखने लगी और गुस्से से बोली, दामाद जी, आखिर आपको समस्या क्या है, कुछ बताएंगे? समस्या तो आप हैं सासू माँ, जो अपनी बेटी का घर बसने नहीं देना चाहती। अपनी पोल खोलते देख खुलते देखकर सासू माँ ने चुप रहना ही बेहतर समझा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी माँ से इस तरह की बात करने की? रोशनी गुस्से से चिल्लाई। रोशनी, इसमें गलत क्या है? तुम भी तो अपनी सास से इसी तरह से बात करती हो ना? मैंने ऐसा कब कहा तुम्हारी माँ के बारे में? तो ठीक है, फिर आज दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। ससुर जी, रोशनी से कहिए अपना मोबाइल अनलॉक करे। यह सुनते हुए ही रोशनी हड़बड़ा गई और मोबाइल अनलॉक करने से मना कर दिया, लेकिन अपने पिता द्वारा जोर से दिए जाने पर उन्होंने मोबाइल खोल कर देना दे दी। सौरभ ने वह सारे संदेश अपने ससुर जी को दिखाए और रोशनी और उनकी माँ ने एक दूसरे को भेज भेजे हुए थे। मैसेज पढ़कर ससुर जी की हैरानी का ठिकाना न रहा। ससुर जी, सासू माँ यहीं बैठे बैठे हमारे घर पर पूरा कंट्रोल रखती हैं, यह बात कहाँ तक सही है? अपनी बेटी को सही बात समझाने की बजाय घर में कलह कैसे रखना है, यही सब सिखाती रहती हैं। रोशनी और उनकी माँ की मैसेज पढ़कर ससुर जी का चेहरा गुस्से से लाल हो गया और परिवार के सभी लोगों की हैरानी भरी नज़रों से उन दोनों पर ही टिकी हुई थी। जब सारा मामला स्पष्ट हो गया तो रोशनी और उनकी माँ की आंखें शर्म से झुक गई। अब रोशनी से भी कुछ कहने या बताना, क्योंकि अब सभी को रोशनी और उनकी माँ की करतूतों के बारे में पता चल चुका था। रोशनी के पिता ने उनकी माँ को गुस्से से फटकार लगाते हुए कहा, कुछ तो शर्म की होती तुम्हारी इतनी हरकतों इन्हीं हरकतों के कारण तुम्हारी एक बेटी तो पहले ही तलाक लेकर घर पर बैठी है और अब तुम दूसरे का घर भी तोड़ने चली थी। और रोशनी तुम तुमने आइंदा कभी कोई ऐसी हरकत दोबारा की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ससुर जी ने सौरभ के आगे हाथ जोड़ते हुए कहा, माफ़ करना बेटा, हमें तो लगा था कि हमारी बेटी अपने घर में सभी को बहुत खुश रखती है, अपनी सास की बहुत इज्जत करती है, लेकिन यह तो कुछ और ही चल रहा है। अच्छा हुआ बेटा, आपने समय पर इन सब बातों से हमें अवगत करा दिया। अपने ससुर जी को हाथ जोड़े देखकर सौरभ ने बड़ी विनम्रता से कहा, माफ़ करना पिताजी, किसी की बेइज्जती करना मेरा मकसद नहीं था, लेकिन जब मैंने अपनी माँ के खिलाफ साजिश होते देखा तो मैं खुद को रोक नहीं पाया। बेटा सौरभ, अब एक काम और कीजिएगा, हमारा मान रखते हुए आप रोशनी को अपने घर वापस ले जाइए। अपने ससुर जी के कहने पर सौरभ रोशनी और बेटे को लेकर अपने घर की तरफ चल दिए। थोड़ी देर बाद रोशनी के पिताजी भी रोशनी की माँ को लेकर घर पर आ गए। रोशनी ने अपनी सासू माँ के साथ किए जाने वाले व्यवहार के लिए उन्हें माफ़ी मांगने को रोशनी की माँ से भी कहा। अपनी समधन से माफ़ी मांगते हुए भविष्य में उसके परिवार में बेवजह दखल ना देने का आश्वासन दिया। तो दोस्तों, आज की यह shikshaprd story आपको कैसी लगी, एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं। हर हर महादेव।